दो तरीके की टेंशन होती हैं यार। एक होती है paper tension, यानी कि आपने paper कर लिया, अच्छे से याद कर लिया, सब कुछ करने के बाद जब आप जाते हो paper देने के लिए तो क्या होता है, आपको या तो paper अच्छा आ जाता है या बुरा आ जाता है, तो आपको tention होती है, या जाने से पहले आपको थोड़ी बहुत tention हो रही होती है। लेकिन दूसरी तरीके की tention वो होती है जो आपकी अपनी वजह से, आपकी खुद की वजह से पैदा होती है। सो आज की इस वीडियो के अंदर मैं डिस्कस करूंगा कि कौन सी ऐसी tention है जो कि एक्चुअली आपकी अपनी वजह से हो रही है और इसकी वजह से आपके grades के ऊपर क्या फ़र्क पड़ेंगे। यार देखो, सबसे पहली बात जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट है वो ये है कि जब आप paper देने लगते हो, आपने paper खोला, आपको आपने देखा क्वेश्चन नंबर वन देखा, मुझे सिर्फ इतना बताओ कि जब आपको पता है कि क्वेश्चन नंबर वन आपने करना ही करना है, क्वेश्चन नंबर टू आपने करना ही करना है, थ्री भी करना है, फोर भी करना है, फाइव भी करना है, तो आपने जब paper खोला तो आप फर्स्ट क्वेश्चन क्यों नहीं अटेम्प्ट करते? हम क्या करते हैं कि जैसे ही हमने paper पहला देखा, हम क्या करते हैं यार दूसरा देखते हैं, दूसरा कौन सा आया, तीसरा कौन सा आया, चौथा कौन सा आया, एक्साइटमेंट। अब इसमें नुकसान क्या होता है, आपको मान लो पहला आता था, दूसरा आता था, तीसरा आता था, अब आपने चौथे को देखा तो वो आपको नहीं आता था, आपके पास कोई ऐसी सिचुएशन आ गई जो आपको बिल्कुल नहीं आती थी। अब क्या होगा, अब आप मेंटली tention में चले गए। उस चौथे सवाल की वजह से जब आप पहला सवाल सॉल्व कर रहे होगे तो आप में उसमें प्रॉब्लम आएगी। क्यों आएगी? क्योंकि वो चौथा सवाल आपको नहीं आता। और एक बात मैं आपको ट्रस्ट में मैं आपको बता दूं, paper के अंदर ये एक फैक्ट है जो मुझे भी लगे, आपने भी, आपको भी फील होगा, paper के अंदर अगर आपको कोई भी वर्ड आ जाए, कोई भी टॉपिक के बारे में बात आ जाए, तो आप दिमाग से सोच के कुछ ना कुछ प्लान करके लिख ही लेते हो। यानी कुछ भी आपको पूछ लिया जाए, आप कहीं ना कहीं से कोई ना कोई लिंक बना के उस सवाल का जवाब दे ही देते हो। सो इसी तरीके से मेरा पॉइंट ये है कि अगर आपने मान लो paper कर रहे हो, कोई कोई सा भी paper है, क्वेश्चन नंबर वन है, सॉल्व करो, टू पे जाओ, थ्री का आपने देखा यार ये नहीं आता, थ्री को छोड़ो, फोर्थ पे चले जाओ। आप क्यों tension लेना चाह रहे हो? सो इस वजह से जब paper कर रहे हो तो उस वक्त ये काम मत करो। जो पहला सवाल आता है उसको पहले सॉल्व करो, जो नहीं आता उसको बाद में देखो, उसको पूरा भी ना पढ़ो, ठीक है। दूसरी चीज़ है discussion. जब मैं paper दिया करता था और मैं paper देने के बाद जब हॉल से बाहर निकला करता था तो मैं क्या करता था, जैसे ये बाबा रामदेव नहीं कर रहा, लाइक आप ऐसे कुछ ऐसे साउंड निकालते हो और उसके बाद आपके कानों से आपको सुना नहीं आपसे जाता, मतलब आप किसी की बात नहीं सुन सकते कि कौन आपसे क्या कहना चाह रहा है। मतलब जैसे ही मैं हॉल से बाहर निकलता हूँ, मैं ये देखता हूँ कि यार सारे के सारे लोग, मेरे दोस्त और बाकी रैंडम लोग, चलते चलते जितने भी लोग आपको दिखेंगे, भाई उस सवाल का क्या जवाब था, उसका क्या था, they are discussing the paper. इससे क्या होता है कि अगर आपका paper, मतलब आपका कोई सवाल गलत, यार आपको क्या पता कि हो सकता है वो गलत बोल रहा हो, आपने सही लिखा हो, लेकिन उसके जवाब देने से कि यार इसका जवाब तो 26.2 था, उससे क्या होगा कि यार आपका, आप दिमाग से सोचोगे यार मेरा तो ये गया, उससे क्या होगा कि जब आप नेक्स्ट paper की थे, क्योंकि आपका नेक्स्ट में हो सकता है पीएम में आपका paper हो, यानी दोपहर में हो, उससे क्या होगा कि आपका वो paper भी खराब होगा, क्योंकि आप मेंटली सुकून में नहीं हो। इसलिए आप ये कर सकते हो कि आप अपने व्हाट्सएप जिसके अंदर आपका ग्रुप है वो दोस्त को ऐड करो जो कि आपको ये नहीं बताता यार इस सवाल का क्या था, इस सवाल का क्या था, इसका ये जवाब था, इसका, यार भाई आपका हो चुका है paper, अब आप कुछ भी नहीं कर सकते, अब आपके हाथों में कुछ भी नहीं है। सो इस चीज़ का फायदा क्या है जब आप उसको बार बार जाके देख रहे हो कि यार इसका आंसर क्या था, इसका आंसर क्या था, ये आपके आने वाले paper के ऊपर असर डालेगा। और यहीं पे मैं आपको एक बात बता दूं इस, इस, इस वीडियो के अंदर ही कि अगर आपका paper बहुत अच्छा हुआ है और वो एक्चुअली में अच्छा हुआ है, आप मतलब लाइक चेक कर लेते हो कि वो सच में अच्छा हुआ है, तो आप एक कॉन्फिडेंस लेवल में आ जाओगे और उस कॉन्फिडेंस से क्या होगा कि वो कॉन्फिडेंस आपको अगले paper के अंदर, बेशक आपको कोई सवाल नहीं आता, लेकिन आपका वो कॉन्फिडेंस आपको अगले paper में हेल्प आउट करेगा। लेकिन मैं यही समझता हूं कि ज़्यादातर स्टूडेंट्स जो हैं उनको डिस्कस नहीं करना चाहिए। वेल, आज की वीडियो होती है यहीं पे ख़त्म। आपको क्या लगता है कि discussion करनी चाहिए कि नहीं करनी चाहिए? अगर करनी चाहिए तो कमेंट्स में बताएं, नहीं करनी चाहिए तब भी बताएं। एंड हाँ, मेक श्योर करें कि आप डिस्क्रिप्शन में जाएं, डिस्क्रिप्शन में आपको डिफरेंट तरह के नोट्स मिलेंगे, डिफरेंट लिंक्स मिलेंगे और डिफरेंट वीडियोस मिलेंगी डिफरेंट यूट्यूबर्स की, which will eventually help you in your O levels. So मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।